हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी का एकदम आसान सा तरीका, जिसे देखने के बाद आप घर पे हमेशा बनाना चाहेंगे और बाजार से लाना तो बिल्कुल ही भूल जाएँगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि बिगनर भी इसे बड़े आसानी से बना लेंगे, बिल्कुल भी झमेला नहीं और झंझट नहीं। तो चलिए इसे बनाना फटाफट से शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे हम एक बोल में दो कप बेसन डालेंगे। बेसन को छान कर लेंगे। छानने से बैटर में गुठलियाँ नहीं होगी। ये नॉर्मल बेसन है जो हम पकौड़ियों के लिए यूज़ करते हैं। और इसमें अब एक कप पानी डालेंगे तो पहले थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, मिक्स करेंगे, थोड़ा सा डालेंगे। इस तरह से हम एक कप पहले डाल देंगे। देखिए मिक्स कर दिया मैंने और फिर मैंने दूसरा कप लिया है। तो जितना ज़रूरत के अनुसार हमें पानी लगेगा बेसन में उतना डालेंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसका एक घोल बैटर बना लिया है। देखिए इस कंसिस्टेंसी में रहेगा, मैं आपको बड़े आसानी से दिखा रही हूँ। बिल्कुल इस तरह से एक धार से गिरेगा, मैं आपको चम्मच से दिखा रही हूँ। और जब हम चम्मच को कोट कर रहे हैं और उसमें हम लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो देखिए एकदम से लाइन ड्रॉ हो जा रहा है, आपस में जुड़ नहीं रहा है। तो हमें ऐसा बैटर चाहिए। तो इसमें हम कुछ और चीजें डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने बेकिंग सोडा लिया है, ये खाने का सोडा है। इस तरह से पिंच से उठाएँगे तो दो पिंच डालेंगे, बहुत ज्यादा बिल्कुल भी नहीं डालना है। इसके बिना भी आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा डालिएगा तो ये फुला फुला और अच्छा बनेगा। और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भर के तेल, ये रिफाइंड ऑयल है। सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे आपने तो देख ही लिया कि कैसा हमने बैटर रखा है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक इस तरह का डब्बा। ये डब्बा वही है जो हम रेस्टोरेंट वगैरह से लाते हैं, कोई सब्जी वगैरह तो उसमें पैक करके देता है, ये वही डिब्बा है। तो यहाँ पे मैंने इसमें जाली बना लिया है। तो मोटी वाली सुई को लीजिए और गर्म कर करके इसमें टच करते जाइए तो आसानी से ये जाली बन जाएगी। अगर आपके पास ये नहीं है, इस तरह से कोई भी बोतल का ढक्कन में बनाना चाहे तो वो भी हो जाएगी। आपको बोतल के ढक्कन को छेद कर देना है, इस तरह से जाली बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से इसमें जाली बना लिया है। मैंने तेल को गर्म होने रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म है, इतना गर्म करना है कि आप थोड़ा सा बैटर डालें तो तुरंत ही ये ऊपर आ जाए। तो यहाँ पे मैंने जाली वाला डब्बा ले लिया है और तेल मेरा अच्छे से गर्म है। इसमें एक चम्मच हम भर के बैटर डालेंगे बेसन वाला। और देखिए हमें कुछ नहीं करना है, बस हम डब्बे को इस तरह से पकड़ के रखेंगे। ये अपने आप एक एक करके बूंदी गिरते जाएगी। देखिए बड़े आसानी से गिर रही है। जितना आपके पैन में स्पेस है उतना आप इसमें बूंदी डाल दीजिए। ये बिल्कुल आसान सा तरीका है, आप घर पे कभी भी नहीं बनाए फिर भी ये बड़े आसानी से बना लेंगे। ऐसे बूंदी बनाना तो बहुत ही झमेले का काम है, बट आप इस तरह से बनाएँगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे ही झाग खत्म होने लगे आपको इस तरह से झारे की मदद से उलट पलट करते रहना है। तो देखिए कितना परफेक्ट बूंदी बना है, बिल्कुल गोल गोल दाने जैसा। देखिए उलट पलट करते जाइए, हल्का सा इसमें कलर आने दीजिए। देखिए थोड़ा थोड़ा ये कलर आ चुका है, इससे ज्यादा हमें नहीं फ्राई करना है। और सारे ही बूंदी को हम इस तरह से निकाल लेंगे। देखिए कितने अच्छे बूंदी बने हैं, बिल्कुल गोल गोल मोती की तरह। तो फिर से मैं आपको एक बार दिखा दे रही हूँ।
जितना स्पेस हो आपके पैन में, यानी कि जितना आपने तेल डाला है उस हिसाब से बूंदी डालिए और फ्लेम को मीडियम ही रखिए। तेल ठंडा नहीं होना चाहिए, ठंडा होगा तो आपकी बूंदी गोल गोल नहीं बनेगी। मैं आपको दूसरा बैच भी दिखा रही हूँ, देखिए बिल्कुल वैसा ही बना है गोल गोल बूंदी। इतना आसान तरीका आपने आज तक पहले कभी नहीं देखी होगी और ये तरीका एक बार यूज करके देखिए, घर पे ढेर सारी बूंदी आप आसानी से बना सकते। तो यहाँ पे हमारा बूंदी बन के तैयार है और यहाँ पे मैं इसकी चाशनी बना लूंगी। चाशनी के लिए एक हम गड्ढा वाला बर्तन लेंगे और यहाँ पे हम डालेंगे दो कप चीनी। दो कप हमने बेसन लिया है तो चीनी हमें दो कप चाहिए। आप सारे ही मेजरमेंट ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसके बिना ये अच्छी नहीं बनेगी। आप घर का कोई भी कटोरी सेट कर सकते हैं, आपके पास इस तरह से कप नहीं है तो आप कोई भी कटोरी ले लीजिए, ग्लास ले लीजिए, जो आपके घर में है वही ले लीजिए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है और साथ में हम डालेंगे डेढ़ कप पानी, एक कप और आधा कप हम पानी डाल देंगे और इसे मिला देंगे, घुलने देंगे इसे। आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर डाल सकते हैं, येलो फूड कलर है, केसरी रंग वाला, आप चाहे तो डाल सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अगर नहीं पसंद है तो स्किप कर दीजिए। तो चाशनी को इसी तरह से हम पकने देंगे, जब तक इसमें थोड़ा सा चिपचिपापन ना आ जाए तब तक हमें पकाना है। थोड़ी थोड़ी देरी के बाद आप इस तरह से देखते जाइएगा, देखिए हल्का सा चिपचिपाहट आ रहा है। इससे ज्यादा हमें इसे नहीं पकाना है वरना ये तार वाली बन जाएगी, ज्यादा चिपचिपी हो जाएगी। तो गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और थोड़ी देर के बाद हम डायरेक्ट बूंदी में इसे डाल देंगे। देखिए सारा चाशनी इसमें हमने डाल दिया है और बूंदी को इस तरह से हम मिला देंगे अच्छे से चाशनी में। अभी आपको चाशनी ज्यादा लग रही होगी पर ये ज्यादा नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट है। आप देखिएगा कुछ देर के बाद जब ये बूंदी अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेगा, पी लेगा, तब आप देखिएगा बिल्कुल खिला खिला और एक एक मोती जैसा आपको दिखने में दिखेगा। मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। इसे अभी ढक देते हैं, करीब एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे और बीच बीच में हम थोड़ा थोड़ा करके इसे चलाते जाएंगे ताकि अच्छे से बूंदी एब्जॉर्ब कर ले चाशनी को। देखिए मैं थोड़ी देर के बाद आपको दिखा रही हूँ, करीब एक डेढ़ घंटे के बाद। तो देखिए चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुकी है, बिल्कुल नरम मुलायम मोती जैसी हमारी बूंदी बनके तैयार हो गई है। देखिए मैं आपको नजदीक से दिखा रही हूँ, बिल्कुल जूसी बूंदी बनी है और इतना बढ़िया तरीका आपने पहले कभी नहीं देखा होगा और परफेक्ट रेशियो के साथ परफेक्ट बूंदी बनके हमारा तैयार हो गया है। आप इसे प्रसाद में बनाइए या कुछ मीठा खाने का मन करे या फिर किसी भी पर्व त्योहार में आप इसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स ये हमारी बूंदी की आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह से एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.